क्या आप जानते हैं कि माँ लक्ष्मी का प्रादुर्भाव राधाष्टमी से लेकर श्राद्ध पक्ष की अष्टमी के बीच में हुआ था? तो इस बार 23 सितंबर से लेकर 7 अक्टूबर तक महालक्ष्मी अनुष्ठान का आयोजन किया जाएगा, क्योंकि इसी समय हुआ था माँ लक्ष्मी का प्रादुर्भाव। तो अगर आप इस अनुष्ठान का हिस्सा बनना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर जरूर संपर्क करें। नमस्कार, सुस्वागतम, welcome. मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज बाबा रामदेव जयंती की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। साथ ही जल झूलनी एकादशी भी आ रही है। ये हमारे लोक देवता के रूप में जाने जाते हैं। ये हिंदू और मुसलमान दोनों की एकता के प्रतीक के रूप में भी जाने जाते हैं, क्योंकि मुसलमान भी रामसा पीर के नाम से इन्हें जानते हैं और हिंदू इन्हें बाबा रामदेव के नाम से पूजते हैं। ये राजस्थान के केवल एकमात्र ऐसे देवता हैं जो कि सांप्रदायिकता से हटकर हैं। इन्होंने अत्याचार, वैर, द्वेष, छुआछूत का विरोध कर इसका एक बहुत बड़ा आंदोलन चलाया। बाबा रामदेव जयंती पर उनके पगलियों की पूजा आराधना की जाती है। इस दिन रामदेव जी के भक्त इन्हें कपड़े से बना घोड़ा भी चढ़ाते हैं। वहीं आज के दिन जल झूलनी एकादशी का भी अपना विशेष महत्व रहता है। भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी को जल झूलनी एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस एकादशी को परिवर्तनी एकादशी या पद्मा एकादशी भी कहते हैं। जल झूलनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु, जो कि चतुर्मास के दौरान योग निंद्रा में होते हैं, वे शयन के दौरान करवट बदलते हैं और इस एकादशी के व्रत करने से वाजपेय यज्ञ के समान पुण्य फल की प्राप्ति होती है। मान्यता है कि, कि जो भक्त शुक्ल पक्ष की इस एकादशी का व्रत करता है और पूजन करता है, उन्हें ब्रह्मा विष्णु सहित तीनों लोकों में पूजन का फल प्राप्त हो जाता है। तो ये है जल झूलनी एकादशी। ऐसी ही जानकारियों के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहिए। अगर ये जानकारियाँ अच्छी लगे तो इन्हें लाइक और शेयर भी कीजिए। तो बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं आज का यानी 25 सितंबर सोमवार का दैनिक राशिफल। सबसे पहले बात करते हैं पंचांग की। तो भाद्रपद माह की शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि आज है, जो कि प्रातःकाल सात बजकर अट्ठावन मिनट तक रहेगी। उसके बाद एकादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र भी आज ही के दिन आ रहा है, जो कि प्रातःकाल ग्यारह बजकर पचपन मिनट तक रहेगा। उसके बाद श्रवण नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज मकर राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। मृत्यु योग आज के दिन बन रहा है। सब समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर एक बज के तीस मिनट से तीन बजे तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय सुबह सात बज के तीस मिनट से नौ बजे तक रहेगा। दिशाशूल आज पूर्व दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो दूध पीकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। बढ़ते हैं आगे और जान लेते हैं आज के दैनिक राशिफल का हाल। आज जल झूलनी एकादशी यानी परिवर्तनी एकादशी से संबंधित कुछ विशेष उपाय मैं आपको वीडियो के दौरान बताने वाली हूँ, तो इन उपायों के लिए आप मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहिए और अपनी राशि के अनुसार इन उपायों को आज के दिन जरूर कीजिए। वहीं अगर आप अपनी पर्सनल जन्म पत्रिका के माध्यम से अपने भविष्य से संबंधित कुछ प्रश्नों के उत्तर प्राप्त करना चाहते हैं, अपनी जिज्ञासाओं को शांत करना चाहते हैं, तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर कॉल या फिर व्हाट्सएप जरूर करें। बढ़ते हैं आगे और शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए थोड़ा सा इम्पोर्टेंट वर्क का रहेगा। कोई बड़े डिसीजन आज के दिन आपको वर्क प्लेस पर लेने पड़ सकते हैं। आज के दिन कार्यों को टालने का प्रयास न करें, वरना उसमें नुकसान की स्थितियां बढ़ सकती है। आज के दिन मित्रों का साथ और सहयोग आपको भरपूर देखने को मिलेगा और जो छात्र आज के दिन अपने एग्जाम के रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं, उनका रिजल्ट आप आज के दिन बहुत ही सकारात्मक होता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन भगवान विष्णु की पूजा के समय एक मिट्टी के बर्तन पर हल्दी का टीका लगाकर उसमें मूंग भरकर रखिए और आज पूरा दिन उसमें उसे वहीं पर ही रखा रहने दीजिए। अगले दिन उस मूंग से भरे हुए बर्तन को, को किसी सुपात्र ब्राह्मण को दान कर दीजिए। ऐसा करने से आपकी पारिवारिक समस्याएं दूर होगी और खुशियां बरकरार रहेगी। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा एक। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं वृषभ राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए भाग्यवर्धक रहेगा। आपके काम बनते चले जाएंगे, आपके अधूरे पड़े हुए कार्यों की लिस्ट भी छोटी हो जाएगी। नौकरी पेशा लोगों को अधिकारियों का साथ और सहयोग भरपूर मिलेगा। कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी आज के दिन आपको मिल सकती है। आज के दिन व्यापारी वर्ग अगर कोई विदेशी कंपनी के साथ टाइप करने जा रहे हैं तो पहले उस कंपनी की पूरी जांच पड़ताल करके ही आगे बढ़े। सुखों में वृद्धि होगी और वाणी से आप सबको मोहित करते हुए नजर आएंगे। आज के दिन भगवान विष्णु की पूजा के समय भगवान को केसर का तिलक जरूर लगाएं। फिर उनके वामन स्वरूप के मंत्र का ग्यारह बार जाप जरूर करें। ये वामन स्वरूप का मंत्र है, ओम नमो भगवते वामनाय। आज के दिन ऐसा करने से आपका पराक्रम बढ़ेगा। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा छह। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मिथुन राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन आपके लिए यात्राओं से भरा रहेगा, परंतु वो यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। कार्य बनते चले जाएंगे। आज के दिन आप बहुत ऑर्गेनाइज वे में अपने कार्यों को करके उन्हें समय रहते ही खत्म कर देंगे। वहीं आज के दिन आपके डिसीजन आपके भविष्य को सिक्योर करते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन जानवरों से थोड़ा सा सावधान रहें, वरना जानवरों से चोट लग सकती है। आज के दिन आप तुलसी के पौधे में थोड़ा सा दूर दूध अर्पित करें और दोनों हाथ जोड़कर तुलसी के पौधे को प्रणाम करें। आज के दिन ऐसा करने से जीवन साथी के साथ आपके रिश्ते और अधिक बेहतर होंगे। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कर्क राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन लाइफ पार्टनर के साथ में आपकी ट्यूनिंग को और अधिक बेहतर करता हुआ दिखाई देगा। आपके काम बनते चले जाएंगे। आज के दिन आपकी यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। जीवन साथी का साथ और सहयोग मिलेगा और लव रिलेशनशिप में आप एक कदम आगे बढ़ते हुए अपने लव मेट को प्रपोज करते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन सुबह स्नान के बाद भगवान श्री हरि विष्णु की विधि पूर्वक धूप दीप आदि से पूजा आराधना करें और विष्णु गायत्री मंत्र का जाप करें। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा आठ। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं सिंह राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन रोग और शत्रुओं की संख्या बढ़ा सकता है, इसीलिए ऐसे लोगों से सावधान रहें। अपनी गोपनीय बातों को किसी के साथ शेयर न करें और गोपनीय दस्तावेजों को सुरक्षित स्थान पर रख दें। आज के दिन कार्य प्रगति पर रहेंगे, परंतु रुपए पैसों से संबंधित कार्यों को किसी और पर न डालें, बल्कि खुद खड़े रहकर पूरा करें। आज के दिन ननियाल से यानी मातृ पक्ष से आपको फाइनेंशियली पूरा सपोर्ट देखने को मिलेगा। आज के दिन सुबह के समय स्नान आदि से निवृत्त होकर भगवान विष्णु की विधि पूर्वक पूजा अर्चना करें। फिर केले के पेड़ के पास जाकर उनको प्रणाम करें और उसकी जड़ में पानी डालें। आज के दिन ऐसा करने से आपको अपने सभी कार्यों में सफलता मिलेगी। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा एक। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कन्या राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन करियर में आ रही दिक्कतें और परेशानियों को समाप्त कर देगा। आज के दिन आपका विजन क्लियर होता हुआ दिखाई देगा। यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। कार्य द्रुत गति से संपन्न होंगे। डिसीजन मेकिंग स्ट्रांग होती हुई दिखाई देगी और कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन वर्क प्लेस पर लेने से उसमें आपको बहुत अच्छी सफलता आने वाले टाइम में देखने को मिलेगी। आज के दिन अच्छे फलों की प्राप्ति के लिए भगवान विष्णु को माखन मिश्री का भोग लगाएं और भोग लगाने के पश्चात भगवान विष्णु की मूर्ति के आगे बैठकर निम्न मंत्र का 108 बार जाप जरूर करें। ओम नमो भगवते नारायणाय। आज के दिन ऐसा करने से आपका दाम्पत्य जीवन सुखमय रहेगा। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा चार।
अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं तुला राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन फाइनेंशियली सोच समझकर डिसीजन लें, निवेश करते समय सावधानी रखें, सहकर्मियों के साथ तालमेल बनाकर रखें। आज के दिन अपने परिवार के साथ कोई रमणीक स्थल की यात्रा संभव है। आज के दिन फैमिली को टाइम देकर आप उनके साथ अपनी बॉन्डिंग को और अधिक बेहतर करते हुए दिखाई देंगे। वहीं आध्यात्मिक कार्यों में भी आज आपका मन अधिक लगेगा। एकादशी के दिन भगवान विष्णु को फल, मौसमी फल आदि पूजन सामग्री चढ़ाएं और पूजा में ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। मिठाई का भोग तुलसी के पत्ते के साथ लगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा पाँच। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं वृश्चिक राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके बल और पराक्रम में वृद्धि करेगा। छोटे भाई बहनों से आपकी ट्यूनिंग और अधिक बेहतर होती हुई दिखाई देगी। डिसीजन मेकिंग स्ट्रांग होगी। आपके काम द्रुत गति से होते हुए दिखाई देंगे। सुखों में वृद्धि होगी। प्रॉपर्टी से संबंधित कार्यों में अगर बाधाएं उत्पन्न हो रही है तो वो बाधाएं आज के दिन समाप्त हो जाएगी। आज के दिन गवर्नमेंट जॉब से जुड़े हुए लोगों को प्रमोशन और इंक्रीमेंट भी मिल सकता है। इस एकादशी के दिन भगवान विष्णु का पूजन करते समय कुछ सिक्के उनके सामने रखें। पूजन के बाद ये सिक्के लाल रेशमी कपड़े में बांधकर अपने पर्स या तिजोरी में हमेशा रखें। इससे आपके धन के भंडार भरे रहेंगे। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा नौ। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं धनु राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन धन संबंधी समस्याओं को खत्म करता हुआ दिखाई देगा। रोजमर्रा के लाभ में वृद्धि होगी। आपके काम बनते चले जाएंगे। कुलीग्स के साथ आपकी ट्यूनिंग और अधिक बेहतर होती हुई दिखाई देगी। आज के दिन आपकी यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। पराक्रम और बल में वृद्धि होगी और हॉबी से रिलेटेड कार्यों से आज आप प्रसिद्धि हासिल करेंगे। इस एकादशी के दिन भगवान विष्णु के मंदिर में एक साबुत श्रीफल और सवा ग्राम साबुत बादाम जरूर चढ़ाएं। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा दो। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मकर राशि का हाल। आपकी राशि में चंद्रमा आज के दिन गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके आकर्षक व्यक्तित्व को और अधिक बढ़ाएगा, जिससे शत्रु भी आपसे मित्रता करने का प्रयास करेंगे। आज के दिन आप कोई भी कार्य करेंगे उसमें आपके कार्यों को प्रशंसा ही प्राप्त होगी। आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। वहीं आज के दिन रुपए पैसों से संबंधित कार्यों में सजगता बनाए रखें। इस एकादशी के दिन पीपल के पेड़ की जड़ में शक्कर डालकर जल अर्पित करें और शाम के समय पीपल के पेड़ के नीचे दीपक जरूर जलाएं। आपका शुभ रंग रहेगा गोल्डन, शुभ अंक रहेगा सात। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कुंभ राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे।
आज का दिन आपके खर्च की स्थितियों को बढ़ा सकता है, तो अपने खर्चों को थोड़ा सा बैलेंस करके चलने का प्रयास करें। आज के दिन कोई भी कार्य जल्दबाजी में करने से बचें। जीवन साथी से आर्थिक लाभ प्राप्त होगा। वहीं व्यापार में नई योजनाओं के क्रियान्वयन से व्यापार अच्छी गति से चल निकलेगा। इस एकादशी की रात्रि में अपने घर में या फिर किसी विष्णु मंदिर में भगवान श्री हरि विष्णु के सामने नौ बत्तियों वाला रात भर जलने वाला दीपक लगाएं। इससे आर्थिक प्रगति तेजी से होने लगेगी। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा तीन। अब हम आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं मीन राशि का हाल। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आकस्मिक धन लाभ की परिस्थितियां आपके जीवन में लेकर आएगा। कुछ काम जो कि आपके अधूरे रह गए वो द्रुत गति से संपन्न होंगे। आपके कार्यों में आ रही बाधाएं समाप्त हो जाएगी। आपका विजन क्लियर होता हुआ दिखाई देगा। वहीं करियर में आ रही बाधा भी समाप्त हो जाएगी। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। खासकर कला वर्ग के छात्रों को विशेष सफलता के योग रहेंगे। इस एकादशी के दिन भगवान विष्णु को पीले पुष्प से श्रृंगार करें, उन्हें सुगंधित चंदन लगाएं और इसके बाद बेसन से बनी हुई मिठाई का नैवेद्य भी लगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। तो ये था 25 सितंबर सोमवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।